तो क्या यूके में डेंटल ट्रीटमेंट फ्री है? तो क्या यूके में dental insurance लेनी चाहिए? तो यूके में डेंटिस्ट कैसे ढूंढें और कैसे लें अपॉइंटमेंट? तो आज की वीडियो में हम यही सारे टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं कि यहाँ पे डेंटल ट्रीटमेंट का क्या प्रोसेस है। सारी इन्फॉर्मेशन देने के लिए उससे पहले आपको एक छोटी सी स्टोरी सुननी पड़ेगी जो कि मेरे साथ हुई। तो हुआ यूँ कि जब 2021 में क्यान बॉर्न ही हुआ था और कुछ ही मंथ हुए थे, तो कुछ हमारे फ्रेंड्स हमें मिलने आए और सब खाना पीना कुछ खा रहे थे। हम I guess कुछ बिस्किट्स या रस वगैरह खा रहे थे जो इंडिया वाले रस होते हैं। तो मैंने वो एक खाया, तो खाते खाते क्या हुआ कि मेरा एक दांत टूट गया, वो मुंह में ही आ गया। तो जैसे मुझे फील हुआ कि मेरा दांत टूट गया, तो मुझे तब रियलाइज़ हुआ कि मुझे तो यहाँ के डेंटल ट्रीटमेंट के बारे में कुछ पता ही नहीं है कि क्या एनएचएस कवर करता है या नहीं करता है। तो पहले तो मैंने अपने दांत को बाहर निकाला, साइड पे रखा और फिर मैंने बात करी अंकिता से कि हमें क्या करना चाहिए। The first thing was, हमें सबसे पहले एक डेंटिस्ट ढूंढना पड़ेगा। तो डेंटिस्ट ढूंढने के लिए सबसे पहले मैं गया गूगल पे, वहाँ पे मैंने लिखा फाइंड my dentist. तो पहली साइट एनएचएस की खुली। एनएचएस की साइट पे जाके मैंने अपना पोस्ट कोड डाला, उस एरिया में जो डेंटिस्ट अवेलेबल थे तो उसकी इन्फॉर्मेशन आ गई। तो आपको भी यही करना है, अगर आप भी डेंटिस्ट ढूंढना चाहते हैं यूके में, जहाँ पे भी आप रह रहे हैं, आपको ये वेबसाइट खोल के आपको वहाँ से अपना डेंटिस्ट नियरेस्ट ढूंढना पड़ेगा। सेकेंडली, अब डेंटिस्ट किस तरह के होते हैं? दो तरह के डेंटिस्ट होते हैं, एक तो होते हैं एनएचएस कवर्ड वाले, एक होते हैं प्राइवेट insurance वाले। तो basically most of it is private, but जो प्राइवेट वाले डेंटिस्ट भी होते हैं वो एनएचएस के थ्रू भी रजिस्टर्ड रहते हैं। तो आपको उनको कॉल करके बोलना है कि मुझे आपके साथ रजिस्ट्रेशन करनी है। तो रजिस्ट्रेशन करने पे क्या होगा, जो सबसे पहले मेरे साथ चीज़ हुई, उन्होंने मुझे पूछा कि आपको प्रॉब्लम क्या है। अच्छा, तो मैंने बताया कि ऐसा ऐसा मेरा टूथ था वो टूट गया है, अब मुझे ट्रीटमेंट जाननी है या मुझे पता करना है कि मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए अब इस चीज़ के बारे में। लकीली मेरा टूथ टूटने के बाद भी मुझे इतनी कोई खास पेन हो नहीं रही थी, लेकिन फिर भी मैंने कहा कि चलो प्रोसेस तो जानते हैं कि कैसे इस चीज़ को प्रोसीड करना है। तो उन्होंने मुझसे कुछ कुछ चीज़ें पूछी, कुछ कुछ क्वेश्चंस पूछे, मेरी हिस्ट्री पूछी, मेरी मेडिकल हिस्ट्री सारी उन्होंने पूछी। एंड then उन्होंने कहा कि हाँ हम आपको रजिस्टर कर सकते हैं। कुछ इन्फॉर्मेशन लेने के बाद मुझे एनएचएस के डेंटल कवर में रजिस्टर कर दिया। अच्छा, और वो डेंटल कवर रजिस्टर क्या होता है? मैंने उनसे पूछा कि मुझे अपॉइंटमेंट कब की मिल सकती है, क्योंकि मुझे जल्दी अपॉइंटमेंट चाहिए, तो मैं चेकअप करवाना चाहता हूँ कि क्या प्रॉब्लम है और इसका क्या सोल्यूशन होना चाहिए। तो उन्होंने ये बोला कि आपको हम अपॉइंटमेंट दे सकते हैं नाइन मंथ्स के बाद, क्योंकि हमारी बहुत लंबी वेटिंग लिस्ट चल रही है। अच्छा, मैंने कहा नाइन मंथ्स, ये तो बहुत लंबा टाइम है, उतने टाइम में मैं क्या करूँगा? तो उन्होंने कहा हमारे प्राइवेट वाले भी अवेलेबल हैं, अगर आपको इमीडिएट सपोर्ट चाहिए तो आप प्राइवेट के थ्रू भी आ सकते हैं, लेकिन प्राइवेट वाला थोड़ा महंगा पड़ेगा। तो मैंने पूछा कितना महंगा पड़ेगा, तो वो कह रहे हैं कि सिक्सटी पाउंड आपके चेकअप से स्टार्ट हो जाता है, कि सिक्सटी पाउंड आपको फर्स्ट टाइम चेकअप्स के चेकअप के देने पड़ेंगे एंड लेटर ऑन जो भी आपका ट्रीटमेंट होगा उसके पैसे अलग होंगे। फिर मैंने uh, पूछे चार्जेस इनके कि एनएचएस के कोई चार्जेस हैं, तो यूके में एनएचएस के भी चार्जेस होते हैं। NHS dental जो कवर होता है वो लाइफ थ्रेटनिंग नहीं मानते हैं उसको, इसलिए वो पेड सर्विस है, सब्सिडाइज्ड है अकॉर्डिंग टू यूके स्टैंडर्ड की यूके में जितने डेंटिस्ट के पैसे लगते हैं उसके हिसाब से it's cheaper, around I think twenty three pounds वो लेते हैं पर सर्विस के, और उनके बैंड्स होते हैं, band one, band two, band three. तो इस हिसाब से उन्हें डिवाइड किया होता है किस तरह की आपकी ट्रीटमेंट है, उस हिसाब से आपको सब्सिडाइज्ड पैसे लगेंगे आपके वो जॉब करवाने के। तो मैक्सिमम जो खर्चा है वो टू फिफ्टी पाउंड्स के अराउंड है पर जॉब, जैसे कि अगर इम्प्लांट या आपको क्राउनिंग या इस तरह का कुछ करवाना हो तो ये है एनएचएस के चार्जेस। अच्छा, तो अपॉइंटमेंट तो अवेलेबल है नहीं, तो मैंने कहा इस एनएचएस का तो कोई फ़ायदा है ही नहीं मुझे रजिस्टर करवा के। तो मैंने कहा तो मुझे अपना चेकअप करवाना है और उसके बाद मुझे बताइए कि ट्रीटमेंट क्या है। ठीक है, तो मैं चला, उन्होंने मुझे अपॉइंटमेंट दे दी दो दिन के बाद की। देखिए कितना डिफरेंस है, प्राइवेट वाली दो दिन के बाद मुझे आ, मिल रही है और जो एनएचएस वाली है वो नौ महीने वेटिंग के बाद मुझे कह रहे हैं लेने के लिए। तो मैं चला गया, मैंने कहा ओके that's fine, एक बार तो चेकअप करके पूछ ही लेते हैं ना कि प्रॉब्लम कितनी बड़ी है, फिर उस हिसाब से देखेंगे कि आगे क्या करना है। तो मैं वहाँ गया, उन्होंने मेरा चेकअप वगैरह किए, कुछ एक्सरे एक्सरे वगैरह किए। उन्होंने कहा कि आपका जो टीथ है वो टूट गया है, टूथ डिके हो गया है और इस इसलिए आपका ये टूथ निकालना पड़ेगा, इसकी जगह एक इम्प्लांट फिट करना पड़ेगा और उसके ऊपर क्राउन लगेगा। ओके, तो मैंने कहा जी इसके चार्जेस वगैरह क्या होंगे? आप हैरान हो जाएंगे सुन के, आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, मैं उनका कोट दिखा रहा हूँ आपको। अराउंड 2000 पाउंड, लगभग 2 लाख रुपया एक इम्प्लांट लगाने का, एंड क्राउनिंग के आ, मिला के I think बाईस सौ या पच्चीस सौ उन्होंने मुझे बोले, तो which is very huge, बहुत ही महंगा था ये। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि आपके पास insurance है? तो मैंने कहा insurance तो नहीं है मेरे पास। उन्होंने कहा कि then it this treatment will be very expensive for you, तो आप एक काम कर सकते हैं, अभी अगर आपको पेन नहीं हो रही है तो आ, आप कहाँ से हैं, उनको लाइक देख के पता चल ही जाता है कि या आपके एक्सेंट से पता चल ही जाता है कि you are not from here. तो उन्होंने कहा कि अगर आप किसी और कंट्री से हैं, तो मैंने कहा हाँ मैं इंडिया से हूँ। तो उन्होंने बोला कि इंडिया में जाके आप इसका इलाज करवा सकते हैं, would be cheaper than London. वो तो ऑब्वियसली था, बट इतना एकदम से इतने पैसे सुन के मतलब एकदम से हैरान हो गया। तो मैंने अंकिता को भी घर घर आके बोला कि फर्स्ट थिंग है हमें insurance लेनी पड़ेगी यहाँ पे। ये तो चलो लकीली मुझे कोई पेन नहीं हो रहा था, नॉन इमरजेंसी सिचुएशन थी, लेकिन किसी को अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन ऐसी हो जाए कि वो बहुत दर्द हो रहा है, उनके टीथ में या गम्स में बहुत पेन हो रही है, उनको अभी इमीडिएट ट्रीटमेंट चाहिए, तो आप तो एनएचएस के भरोसे तो रह ही नहीं सकते, आपको तो प्राइवेट चाहिए ही चाहिए insurance. और यहाँ पे मैं आप बता दूं कि यहाँ पे प्राइवेट insurance लेना is expensive to, वो चीप नहीं पड़ता है। तो हमने यही किया, हमने पहले सर्च शुरू करा कि हम बाहर देखें कौन कौन से प्राइवेट insurance अवेलेबल हैं। तो हमने काफ़ी ट्राई किए, बट मोस्ट ऑफ देम दो सौ ढाई सौ पर मंथ का मिल रहा था ऑन एन एवरेज फैमिली का। तो हमें लगा कि ये तो काफ़ी एक्सपेंसिव है। Then तब हमें याद आया कि हमारी कंपनी भी हमें dental insurance का प्रोवाइड करती है कि हम कंपनी के थ्रू भी ले सकते हैं। तो हमने यही सर्च किया कि मैंने भी अपनी कंपनी में चेक किया, अंकिता ने भी अपनी कंपनी में चेक किया कि क्या डेंटल कवर मिल सकता है हमें। तो उनकी भी कंडीशंस थी, अब ये भी सुनिए ध्यान से, उनकी भी ये कंडीशंस थी कि या तो आप ईयर के स्टार्टिंग में कर सकते हैं या आप जब कंपनी में ज्वाइन करते हैं तब आप इन चीज़ों में एनरोल करा सकते हैं, मिडल ऑफ the year में आप ये चीज़ें नहीं कर सकते।
बट then एक जगह हमने पढ़ा कि ये भी लिखा हुआ था कि अगर लाइफ इवेंट है, लाइफ चेंजिंग इवेंट हुए हैं आपके साथ, जैसे कि अगर आपकी कोई नई शादी हुई है या आपके घर में बेबी हुआ है, तो आप ये पॉलिसीज़ को चेंज करा के ऐड करवाना है, किसी को निकलवाना है, ये चीज़ कर सकते हैं। एंड लकीली तब कियान हुआ ही था अभी, तो हमने इस चीज़ को यूज़ करके अंकिता की कंपनी से हमने insurance लिया। अंकिता की, क्योंकि वो कंपेयर टू मेरी कंपनी वाले से चीपर पड़ रहा था, और अंकिता को एनरोल किया, मुझे एनरोल किया, तो इस तरह से हमें थोड़ा सा चीपर कवर मिल गया, और वो भी मिडिल ऑफ द ईयर में, जो कि पॉसिबल नहीं था। We were lucky in that sense. तो जो कवर ले रखा है हमने वो अराउंड सिक्सटी पाउंड्स के आसपास पड़ता है हम दोनों का पर मंथ के हिसाब से, क्योंकि वो कुछ सब्सिडाइज्ड होता है कंपनी की तरफ से, तो इसलिए वो चीपर पड़ता है। insurance लेने के बाद मैंने कहा कि चलो अब इंडिया जाना तो काफ़ी अभी टाइम है उसमें छः महीने, क्योंकि उन्होंने ये भी बोला कि ऐसा भी हो सकता है कि आप प्रॉब्लम हो सकती है आपको, तो जितनी जल्दी हो सके आप करवा सकते हैं, बाकी इमीडिएट प्रॉब्लम नहीं है तो थोड़ा वेट करके इंडिया से करवा लीजिए। तो फिर मैंने ये सोचा कि क्यों ना और कहीं चेक किया जाए। तो मैंने एक, कुछ और डेंटिस्ट्रीज पे कॉल किया पता करने के लिए कि क्या कहीं सस्ता है, इवन आउट ऑफ London भी अगर हो तो कहीं चीपर पड़ता है क्या। तो to my surprise minimum to minimum भी इम्प्लांट का जो खर्चा था वो सोलह सौ पाउंड था, एक लाख साठ हज़ार के आसपास। तो आप सोचिए कितना महंगा है। अगर आपके पास यहाँ पे प्राइवेट insurance नहीं है और आपको इमरजेंसी हो गई तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। तो प्राइवेट insurance लेना यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे एनएचएस की जो डेंटिस्ट है वहाँ पे बहुत लंबी लाइन है, बहुत लंबी क्यू है। उस टाइम पे थोड़ा कोविड का चक्कर भी था इसलिए नाइन मंथ्स होगा, बट अभी भी थ्री फोर मंथ्स तो अभी भी होगी। अगर आपको इमीडिएट चाहिए तो उतना वेट आप नहीं कर सकते। ज़रूर एनएचएस की इमरजेंसी लाइंस भी हैं, वो भी आपको हेल्प कर सकती हैं, बट उसमें भी आपको प्रूव करना पड़ता है कि आपको बहुत पेन हो रही है, कि आप तो सह नहीं पाएंगे और पेन किलर्स के सहारे नहीं आप चल सकते, तभी आपको वो देखते हैं इवन इन एमरजेंसी। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान देनी होगी। तो I would highly suggest कि प्राइवेट dental insurance तो आप ज़रूर लेने, क्योंकि क्योंकि you never know कि कब आपको उसकी ज़रूरत पड़ जाए। और ज़रूर अपनी कंपनी में ज़रूर चेक करें, क्योंकि उनके इस तरह के कवर्स होते हैं और वो सब्सिडाइज रेट पे भी आपको देते हैं, तो इसलिए भी उसमें आपका फ़ायदा हो सकता है। अब नेक्स्ट तो मैंने क्या किया, तो सबसे पहले मैंने जो चीज़ चेक करी वो ये था कि जो insurance के टर्म्स एंड कंडीशंस पढ़े, तो उसमें ये लिखा होता है कि हम आपको अप टू एट्टी परसेंट ही आपका क्लेम बैक देंगे। तो इस हिसाब से अगर मैं सोलह सौ पाउंड भी खर्चता हूँ इम्प्लांट लगाने का, तो उस केस में भी तीन सौ बीस पाउंड तो मुझे अपनी जेब से भरने पड़ेंगे, प्लस जो मैं insurance का प्रीमियम पे कर रहा हूँ सिक्सटी पाउंड्स का वो भी, तो थ्री एट्टी के आसपास तो मुझे तब भी देने पड़ेंगे, मतलब अड़तीस से चालीस हज़ार रुपये तो तब भी देना पड़ेगा। अगर आपके पास ये ऑप्शन नहीं है इंडिया जाके ठीक करवाने की, तब भी ये स्टिल बेटर है, क्योंकि इंडिया के रेट्स भी इतने भी सस्ते नहीं हैं। तो मैंने क्या अप्रोच करी, तो जैसे कि मुझे इतनी पेन नहीं हो रही थी जैसे मैंने पहले भी कहा, और जब मैं खाना भी खाता था तब भी मैं राइट साइड पे ही खाता था, क्योंकि मेरे जो टीथ टूटा था वो लेफ्ट साइड पे, तो मैंने कहा क्यों ही प्रेशर डालना, अगर पेन नहीं हो रही तो ज़रूर ज़रूरी करवानी क्यों है। और फिर हमें कुछ महीने बाद इंडिया जाना ही था, तो हम इंडिया गए, वहाँ पे मैंने एक डेंटिस्ट को पकड़ा, वहाँ पे मैंने अपना इम्प्लांट करवाया। तो इम्प्लांट के जो इंडिया में चार्जेस लगे वो थे twenty thousand rupees. Twenty thousand rupees जो लगे उसमें से मुझे सिर्फ चार हज़ार रुपये देने पड़े अपनी पॉकेट से, और rest of them was reimburse, तो सोलह हज़ार रुपये रीइम्बर्स हो गए थे मेरे।
एंड उसमें लेकिन ये प्रॉब्लम थी कि जो क्राउनिंग होती है वो आपको एक डेढ़ दो महीने बाद ही करवानी होती है। तो लेकिन इतना टाइम तो हम इंडिया में स्टे करने वाले थे नहीं, तो मैं वापस आ गया यहाँ पे यूके में। एंड then जब मैं नेक्स्ट टाइम गया तब मैंने वहाँ पे क्राउनिंग भी से करवा ली। तो ये है यहाँ का सिस्टम, अपने हिसाब से आप देख सकते हैं कि आपके लिए बेस्ट क्या है। बट मैं ये आपको ज़रूर सजेस्ट करूँगा कि प्राइवेट डेंटल कवर ज़रूर ले लें अपने लिए। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे सजेस्ट किया जाता है कि आप एवरी ईयर अपना चेकअप करवाएं अपने सारे टीथ का, गम्स का, कि वो हेल्दी हैं कि नहीं। फ्लॉसिंग एंड ब्रशिंग दो बार करें दिन में, ये यहाँ पे रिकमेंडेड है, क्योंकि इंडिया में आई थिंक कोई भी ऐसा नहीं होगा, मोस्टली आई थिंक मेरी जनरेशन वाले तो एटलीस्ट जो कि डेंटल चेकअप करवाते हैं रेगुलरली। ऐसा कभी हमने किया नहीं है, लेकिन यहाँ पे ये रिकमेंडेड है। और अगर आप इंश्योरेंस ले लें तो definitely I would highly recommend कि एवरी ईयर आप जाके वहाँ पे ये चीज़ करवाएं। होप ये वीडियो अच्छी लगी हो, अगर लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आपको करना है, और don't forget to hit the.